नमस्कार। वेल्डन इंडिया के इस अंक में एक बार फिर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत। शिक्षक समाज का आईना होता है। शिक्षक का पहला कर्तव्य छात्रों को अशिक्षा जैसे अभिशाप से दूर करना होता है। वैसे भी प्राचीन काल से शिक्षा में भारत अग्रसर रहा है और भारत को शिक्षा का केंद्र माना गया है और इसी कथन को प्रमाणित कर रहे हैं हमारे आज के व्यक्तित्व डॉक्टर टिबु राम मांझी, जिन्होंने 42 साल शिक्षा में सेवा देकर अब वे अपने गांव में निशुल्क शिक्षा बच्चों को प्रदान कर रहे हैं। पर कारवां यहीं नहीं रुकता, बल्कि अपने पेंशन से मिलने वाली राशि को सड़क निर्माण जैसे कार्यों में लगाकर वे लगातार समाज की सेवा कर रहे हैं और उनके बनाए हुए सड़क के रास्ते ही हम आज पहुंच चुके हैं इनके गांव लुकाई कनाली।
आयो बाबा की ताहने बुरु गे हो जियड़ जरना दा दोली जीना। आयो बाबा की दाना गली ने खाना दा दो आजे दो। आयो बाबा की दाना लेने खाना दा दो आजे दो।
टिबुराम माझी लुकुई कनानी गांव के शिक्षक हैं, सेवानिवृत्त है, 99 में सेवानिवृत्त हुए थे। उसके बाद से ही इनके अंदर एक सामाजिक सरोकार का ललक था। सेवानिवृत्त के कुछ साल बाद ही इन्होंने पहले अपने गांव से सामाजिक सरोकार को निभाना शुरू किया। ये जो आप हाईवे से देख रहे हैं, इस गांव तक, ये बंगाल सीमा तक एक सड़क जाती है, नारगा से लेके। वो सड़क आज से कई साल पहले सड़क थी ही नहीं, बदहाल था, जरहर जर्जर था, काफ़ी लोग परेशान थे, खासकर स्कूली बच्चे परेशान होते थे। और इनका जो जुड़ाव था शुरू से शिक्षक पेशा से, तो इनको देख के दुख होता था। ये कई फोरम पर राजनीतिक दलों से, प्रशासन से पहले गुहार लगाएं, आवेदन लिखे, अर्जी दिए, मगर कहीं कोई सुनवाई जब नहीं हुई तो इनके अंदर जो जीवटता था वो नहीं हार मानने की, वो अपने पेंशन की राशि से कई मजदूर लगाकर श्रमदान खुद अपने बूढ़े हाथों से शुरू किया। यह देखकर गांव के लोग भी जागे और उनसे सीखे कि अपना काम अपने हाथ से करना चाहिए। ये 1999 में रिटायर हुए थे, तब इनका 60 बरस उम्र था और कई साल बीत जाने के बाद इन्होंने जो बीड़ा उठाया समाज के लिए, वो सराहनीय था।
डॉक्टर मांझी का बचपन अपने गांव में बीता है। यह बहुत ही सरल स्वभाव के व्यक्ति हैं। उनकी शिक्षा दीक्षा गांव के ही एक स्कूल में हुई। आज से लगभग 60 साल पहले जिला मुख्यालय से 20 किलोमीटर दूर सुदूर गांव लुकई कनाली में ऐसी व्यवस्था नहीं थी जो आज दिख रही है। यहाँ के सड़कों की हालत जर्जर और उबड़ खाबड़ तो थी ही, न पीने को पानी था न खेती करने को। यह सब इन्होंने बचपन से देखा और इसे कैसे सुधारा जाए यह उनके मस्तिष्क में हमेशा चलता रहता था। बरसात के दिनों में इस गांव से दूसरे गांव जाने की कोई सोच भी नहीं सकता था। एक नाला होने के कारण उसमें पानी भर जाया करता था, जिस कारण पार होना गांव वालों के लिए मुश्किल था। गांव पूरी तरह से आसपास के शहरों से बरसात में कट जाया करता था।
मैं लुकुई कनाली से शुक्लड़ा प्राथमिक विद्यालय में प्राथमिक शिक्षा प्राप्त की है। बहुत मुश्किल से चार किलोमीटर पैदल जा करके किया किया है। मैं हम लोग अब तीन भाई चार बहन है। तो यहाँ से पास करके एलपी पास करके हम चले गए Mohulia middle school. Mohulia middle school से मिडिल मिडिल पास कर करके हम घर लौट आए। तो हमारा पारिवारिक अवस्था बहुत खराब थी, इसलिए आगे पढ़ाई में बाधक हो गया है। तो घर में आ करके हम सोचा है कुछ माने रोजगार के तलाश में टाटा में नौकरी किया, ठेकेदार में। वहाँ ठेके में काम करते करते हम चले गए दुमका सिलाई मशीन सिलाई सीखने के लिए। वहाँ एक साल हम था। वहाँ से लौट करके जमशेदपुर में परसुडीह बाजार में हम दर्जीगिरी का दुकान खोला। तो पड़ोस के जो डोहापानी गाँव के मुखिया थे, वो हमको बुला करके गाँव लाया और वो बोला कि स्कूल यहाँ पर बहुत दूर दूर है, स्कूल चलाइए। तो हम दो साल हम श्रम दान करके ही यह किया, चलाया स्कूल। इसके बाद सरकारी से मंजूर कराया और वही हम उन्नीस सौ संतानवे में सरकारी शिक्षक के रूप में बहाली हुई। उन्नीस सौ संतानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक हम शिक्षा विभाग में सेवा किए।
जिस तरह एक पक्की नींव ही ठोस और मज़बूत भवन का निर्माण करती है, ठीक उसी प्रकार शिक्षक विद्यार्थी रूपी नींव को सुदृढ़ करके उस पर भविष्य में सफलता रूपी भवन खड़ा करने में सहायता करता है। डॉक्टर मांझी जैसे शिक्षक ही हैं जो मनुष्य को सफलता की बुलंदियों तक पहुंचाते हैं। जीवन में सही और गलत को परखने का तरीका बताते हैं। कहा जाता है कि एक बच्चे के जीवन में उनकी माँ पहली गुरु होती है, जो हमें इस संसार से अवगत कराती है। वहीं दूसरा स्थान शिक्षक का होता है, जो हमें सांसारिक बोध कराते हुए शिक्षा के प्रति जागरूक करते हैं और हमें शिक्षित करते हैं।
मेरा शादी घाटशिला ब्लॉक में पुखुरिया गाँव में हुआ था। शादी होने के बाद खेती बाड़ी का हम यहाँ से ही या किया और इधर स्कूल भी हम चला देते थे। इसीलिए उसी समय से कुछ सुधार हुआ था पारिवारिक का। जब मैं नौकरी करते थे, उसके बाद मेरा शादी हुआ। शादी हो, होने के समय से आने जाने का रास्ता नहीं था, रोड फोड कुछ नहीं था। खाली पगडंडी में हम लोग यहाँ से गालुड़ी पैदल चले जाते थे। तो उस समय बहुत आने जाने का बहुत असुविधा थी।
एक शिक्षक होने के नाते ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों में शिक्षा का प्रसार करते हुए इन्होंने अपने परिवार की जिम्मेदारियों को भी संभाला। शिक्षा के प्रति इनकी इतनी रुझान है कि आसपास के बच्चों को भी समय निकालकर शिक्षित करने का कार्य करते रहते हैं, क्योंकि डॉक्टर मांझी जानते हैं कि शिक्षा ही गरीबी को दूर कर सकती है। एक शिक्षित व्यक्ति समाज के किसी भी क्षेत्र में कुछ भी करने योग्य होता है। शिक्षा ही विकास का रास्ता है। परिवार और समाज की स्थिति सुधारने में सहायक होता है।
मेरा स्कूल डोफापानी, डोफा गाँव, मेरा गाँव से आधा किलोमीटर दूर है, लेकिन बीच में सब घरा नाला है। वो नाला बरसात में उमड़ जाती है तो बहुत कठिनाई होती है।
तो हम सोचा कैसे इस नदी को पार कर हो जाएँगे। तो हम सोचा पहले बाँस का बाँस का पुल बनाया था, जो हम आदमी चलने के लिए, वो भी बाढ़ में यह हो गया। फिर लकड़ी के पुल बनाया, वो भी बाढ़ में बह के ले गया। तो इस बार सरकार ने उसको मंजूर कर दिया है। अभी पुल बन गया है, अभी सुविधा हो गया है।
डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की एक प्रसिद्ध उदाहरण है कि एक सपना वह नहीं जो आप नींद में देखते हैं। सपना वह होता है जो आपको सोने नहीं देता है, और यह बिल्कुल सत्य है। हर किसी का एक सपना होता है कि वह जीवन में कुछ बने और उसे पाने के लिए वह कड़ी मेहनत करता है। सपना देखना बहुत अच्छा होता है, क्योंकि यह हमें सही रास्ता चुनने और सफल बनाने में हमारी मदद करता है। यह हमारे समय को बर्बाद नहीं होने देता और सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने में मदद करता है। इसी बात को चरितार्थ करते हुए डॉक्टर मांझी ने एक सपना देखा कि उनके गाँव में पक्की सड़क हो, नाले पर पुल, पीने का पानी और यहाँ के बच्चे शिक्षित होकर रोज़गार प्राप्त करें।
हम जो नौकरी करते थे वो चाकुल चांडिल ब्लॉक में तो रात को शनिवार दिन हम आते थे, नरगा में साइकिल रहता था और हम घर चले जाते। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ, वर्षा खूब हुई तो रास्ता में पानी जम गया। हम सोचा कि ये ठीक, रास्ता ठीक है, हम उसी के पानी के ऊपर में हम साइकिल चला दिया तो हम गिर गया। गिरने के बाद हम भीज करके घर के आया। घर आने के बाद हम सोचा है क्या ये रोड को, रोड नहीं होने के कारण हमको इतना धोखा हुआ, तो ये रोड हमको बनाना चाहिए। इसे किसी का या नहीं है जो ये कम करो वो कम करो। सरकार के प्रतिनिधियों को भी हम बहुत बार यह किया, लेकिन ध्यान नहीं दिया। तो हम अपने श्रमदान से रोड को बनाने शुरू किया।
बनाने के बाद हम 2013 से हम रोड बनाने शुरू किया था। लकड़ी चुनने वाला जो नारगा से आते थे, उन लोग बोलता था, बाबू आपको बाबू তোমাকে কত টাকা হাজিরি দেয়? তো বলি আমি হাজিরি ফাজিরি কিছুই না, আমি শ্রমদানই করছি। অনেকে বলে যে না রে মাস্টার বটে, আমরাকে ভাঁড়ছে, ও কত টাকা যে পায় সরকার থেকে ওটা বলা যায় না, এরকম ऐसा भी आदमी लोग बोलता था।
डॉक्टर मांझी ने गाँव की जर्जर सड़क की स्थिति को देखकर लक्ष्य बनाया कि इसे समाज के हित के लिए बनाने में सहयोग करेंगे। उनका मानना है कि हम इंसान हैं और भगवान ने हमें सोचने समझने की शक्ति दी है, जो हमें कीड़े मकोड़ों और जानवरों की तुलना में कहीं बेहतर बनाता है। जैसे कि जानवर भी हमारी तरह खाते हैं, सोते हैं, लेकिन इंसानों और जानवरों में फर्क बस इतना है कि हम सोच समझकर समाज के हित में कार्य कर सकते हैं और इसी से प्रेरणा लेकर वह दिन रात एक अच्छे नागरिक की तरह सामाजिक हित में कार्य करते हैं।
मैं जब मुखिया बनी थी 2010 में, उसके पूर्व 2009 में बना था सड़क, जो तीन साल के अंदर में वो ख़राब हो भी गया, जिसके देखते थे तो हम लोग को भी थोड़ा सा दुख लगता था कि क्या करना है, क्या नहीं करना है। साथ में हमारे जो मास्टर जी, टिबुरा मास्टर जी हैं, वो हमेशा हम लोग देखते हैं, आना जाना रास्ते में देखते हैं कि वो काम कर रहे हैं और मैंने कि एक कुदाल लेकर रहता है और फांसनी लेकर रहता है, हमेशा वो काम में ही रहते हैं। तो हम लोग को थोड़ा सा हिचक लगता है क्योंकि हम लोग भी एक जनप्रतिनिधि है, स्थानीय जनप्रतिनिधि हैं। तो इसके लिए हम लोग एक दिन गाँव वालों से भी बातचीत किए और एक बैठक ही बुला करके अब उस समय मंत्री जी थे, उस समय विधायक रामचंद्र सहिस जी थे, उनको एक आवेदन लिखे। तो उन्होंने मरम्मती के लिए हम लोगों को सड़क दिए और चलने लायक बना दिए, क्योंकि प्रेरणा स्रोत हम लोग के लिए टिबुराम सर जी ही हैं, क्योंकि उसको देखते हैं एक बुजुर्ग जब एक कांधे में लेकर रहते हैं, ये सब करते हैं, तो हम लोग को थोड़ा सा हिचक लगता ही है। कुछ भी हम लोग बोलते नहीं, क्योंकि हम लोग को एक रहता है ना कि अगर हम लोग कुछ बोल देंगे तो सर फिर बोलेगा कि आप लोग जनप्रतिनिधि हैं। तो हम लोग अपना मन मन में ही ठान लेते हैं और एक एप्लीकेशन लिखे, आवेदन लिखे और हमारे जो मंत्री जी थे तो उनको एक एप्लीकेशन लिख करके वो स्वीकृति भी दे दिए, अब मरम्मती हो गया। उसके बाद तत्कालीन जो वर्तमान में जो अभी सांसद हैं विद्युत वरण महतो जी को, उनको भी दिए, तब जाके ये हम लोग का सड़क अभी जो चल रहा है वो बना 2019 में।
तो हम लोग इसके लिए बहुत संघर्ष भी करते थे। जब भी इनको देखते थे तो थोड़ा सा एक लगता था कि इसी से ही हम लोग को जोश भरता था कि ये है हम लोग का जो हम लोग को एक रास्ता दिखा रहे हैं कि आने वाले समय में हम लोग को क्या काम करना है। एक बूढ़ा हाथ में एक कुदाल लेते हैं तो एक रहता है ना कि जनप्रतिनिधि को थोड़ा सा एक हिचक आ जाता है, तो हम लोग यही ठान करके सभी गांव वालों से भी बातचीत किए और एप्लीकेशन लिखे और स्वीकृति भी दी हम लोगों के। तो इसके लिए मैं सबसे पहले टिबुराम सर को ही धन्यवाद देना चाहती हूँ। इनका अगर प्रेरणा अगर हम लोग को नहीं मिलता था तो हम लोग शायद इतना तक नहीं कर पाते थे। और ये अभी दो बार हो चुका है हम लोग का सड़क बना के, और इसके लिए भी हम लोग फिर से उसको धन्यवाद धन्यवाद भी हम लोग नहीं बोल पाए हैं। धन्यवाद, आपके प्रेरणा के कारण ही ये सब सड़क बन पाया है।
डॉक्टर मांझी का जन्म उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था। उन्नीस से 1999 तक उन्होंने सरकारी शिक्षक की नौकरी की। सेवानिवृत्ति के बाद समाज सेवा से जुड़ गए। 2013 से 2018 तक बदहाल सड़क की मरम्मत अपनी पेंशन की राशि से करते रहे। शुरू में लोगों का सहयोग नहीं मिलने पर मजदूर रखकर सड़क बनाते रहे। इनकी जीवटता देखकर सरकार ने सड़क निर्माण की स्वीकृति दी, जिससे लोग भी इनके साथ जुड़ने लगे और गांव के विकास में भागीदारी देने को तैयार हुए। लुकई कनाली के ग्रामीण सड़क और पुल के लिए सालों साल तरसते रहे। पुलिया नहीं होने से बच्चों की पढ़ाई प्रभावित होती रही। किसानों को भी बीज और खाद के लिए परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। गांव के लोग इस गंभीर समस्या के निवारण के लिए अपनी गुहार लगाते रहे, पर समस्या का निदान नहीं हो पाया था। सबसे ज्यादा परेशानी बारिश में गर्भवती महिलाओं को प्रसव के दौरान होती थी। इस समस्या के समाधान के लिए डॉक्टर मांझी ने अपनी ओर से पहल की।
शिक्षक टिबुराम मुर्मू उन्नीस सौ निन्यानबे में शिक्षक से सेवानिवृत्त हुए। कई साल पहले से ही ये बिहार जंगल के रास्ते बहुत दुर्गम था। शिक्षक शिक्षा निवृत्त होने के बाद उसने निर्णय लिया कि सड़कों को बनाना होगा, क्योंकि इस बिहार जंगल में जो आदिवासी परिवार रहते हैं वे स्वास्थ्य के प्रति अगर देखा जाए तो रास्ता नहीं था, तो कोई बीमारियों से जूझने से उसको बचाने का उपाय नहीं, हॉस्पिटल तक पहुंचने में काफ़ी समय लग जाता था। ये सब पीड़ा देख कर के हमारे शिक्षक टिबुराम मुर्मू जी ने खुद अपना श्रमदान करके सड़कों को निर्माण करने और गरीबी लोगों का दर्द को मिटाने का प्रयास किया। कई साल मेहनत करने के बाद सड़क निर्माण खुद से किया। हमारे इस आदिवासी बहुल क्षेत्र में इस बिहार जंगल में एक साफगरा नाला जो लोगों का आवागमन का बाधा बना। स्कूल के बच्चे अपने उस उच्च शिक्षा लेने के लिए हाई स्कूल तक जाने के लिए सड़क ठीक नहीं था, पुलिया नहीं था, तो साफघरा नदी में नाला में उसने लकड़ी का पुल बनाकर तैयार किया और बच्चों को स्कूल तक जाने का आगमन करने के रास्ता को दुरुस्त किया। काम करते करते सड़क क्या और उसका निर्माण करने का दिल और आगे चलने लगा। इस क्षेत्र में शिक्षा के प्रति भी उन्हें काफ़ी रुचि रखता है। हम लोग इस इलाका में उसी का प्रेरणा से हम लोग का एक संगठन तैयार करने के लिए हमें कहा गया, तो हम लोग ने एक शिक्षक संगठन तैयार किया और शिक्षा के प्रति कार्य करने के लिए हम लोग को प्रेरित किया। इसलिए हर वर्ष हम लोग जो भी बच्चे मिट्टा मैट्रिक इंटर में अच्छा रिजल्ट करते हैं तो उसको सम्मानित का काम इन्हीं के प्रेरणा से हम लोग करते आ रहे हैं। और ये खेल के प्रति इस बिहार जंगलों के आदिवासी समुदाय को कैसे उसके अंधेरे गरीबी में जकड़े हुए हैं, इससे कैसे उभारा जाए, इसलिए खेल के प्रति भी काफ़ी रुचि रखा। इस एरिया में जितना भी जगह पे फुटबॉल खेल होती है ये वहाँ पर पहुँचते हैं और सब खिलाड़ियों को खेल के साथ शिक्षा का प्रति ध्यान देने के लिए हमेशा अपना वचन रखते हैं और खिलाड़ियों को शिक्षा के साथ आगे बढ़ने के लिए अनुरोध करते हैं। आज बहुत काफ़ी काम करने के बाद प्रतिनिधि लोग ने इनका श्रमदान को देखकर आज हमारे ये जंगल बहुल क्षेत्र में रोड रास्ता का बनाना शुरू हुआ है। और आज हमारे गांव क्षेत्र में हमारे पूर्वजों ने अपने श्रमदान से गांव को बसाया है और ये प्रेरणा मिलता है कि गांव में विकास का या गांव को आगे बढ़ने के लिए हमेशा शिक्षा की ज़रूरत है। इसलिए ये शिक्षक महोदय खुद का बांग्ला में एक कहावत है, एकला चलो रे, वे अकेले ही रास्ता बनाने के लिए जाते हैं और खुद बनाते हैं और अपना पेंशन से जहाँ पर अधिक लोगों की दिन लग जाता है तो वे अपना पेंशन से कुछ गरीब गुरबा लोगों को पैसा देकर उसको रोज़गार के लिए भी देते हैं और काम में उसको सहयोग करने के लिए बोलते हैं। और इसी तरह से अपना पेंशन के पैसा से और ख़ुद का परिश्रम से आज इस बहुल जंगल क्षेत्र में रास्ता का काम करते हुए आया और आज हम लोग इस बहुल क्षेत्र के लोगों का आवागमन का सुविधा हुआ।
दलदली पंचायत के लुकई कनाली और बेको पंचायत के डोभा पानी गाँव के बीच सांपोधोरा पहाड़ी नाला पर पुल नहीं रहने से दर्जनों गाँव के ग्रामीण परेशान थे। बरसात में बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता था। तब डॉक्टर मांझी ने अपनी पेंशन राशि से दो दो बार बाँस व लकड़ी की पुलिया बनाई थी। खुद श्रमदान भी किया था। नाला पर उनके प्रयास से सरकार द्वारा पक्की पुल का निर्माण कराया गया है, जिससे ग्रामीण आज बहुत खुश हैं।
और हमारे इस क्षेत्र में हमारे गुरुजी जो टिबु राम मांझी के रूप में जो जाना जाता है, लोग जानते हैं, पूरा देश विदेश का लोग भी जान चुके हैं कि ये रिटायरमेंट टीचर है और इनका गुण बर्ता जो भी है हम लोग शुरू से हम लोग देखते आ रहे हैं। शिक्षा गुरु तो है, शिक्षा बहुत कुछ करते भी रहते हैं, लेकिन उनके साथ साथ गाँव के विकास के लिए बहुत सारे कुछ करते हैं। और हम लोग कई साल से देखते आ रहे हैं, जब से छोटे थे तब से देख के आ रहे हैं। और इस तरह का इनका स्टूडेंट भी जो बना है, आज इंजीनियर डॉक्टर भी बना है, सुनने को हम लोग को मिला है और कभी कभी बातचीत भी हम लोग करते हैं। तो इसके साथ साथ हमारे यहाँ पे इनके साथ बहुत सारे मदद हमने भी उनसे जाके पूछते भी है कभी कभी बातचीत करते हैं। तो एक समय जो कि सारे लोग बहुत चीज़ इनके बारे में जानते हैं, सड़क टूटा फूटा सड़क को बनाते हैं, ये तो जानते हैं। यहाँ पे जो यहाँ जो पुल भी बना वो बहुत अच्छा से बना और इनका देन से ही बना। बहुत चीज़ किए हैं, लेकिन इनके साथ में एक हम लोग बहुत अच्छा तरीका से बातचीत किए थे। हम यहाँ दलदली पंचायत के 2006 में हम लोग एक शराब भट्टी अभियान चलाए थे, जहाँ पर यहाँ पर ज़्यादा लोग नशा का स्वभाव था लोगों का और नशा में डूबे हुए थे। उस समय का बात है, दलदली पंचायत में करीबन 45 लोग यहाँ पर दारू पी के ही अपना जीवन को यहाँ से गंवाया था। उस समय हम लोग, हम उसी समय एनजीओ में काम करते थे, जो प्रधान बोल के जाना जाता था। उस एनजीओ में काम करते करते इन इन सब वो टीचर से हमने मिला, जहाँ जितना सारे टीचर इस पंचायत में रहते थे, रिटायरमेंट हो या तो जो भी शिक्षक थे, उनसे जाके मिलने के बाद हम लोग एक निर्णय लिए। मेरे को अपना निर्णय ये कुछ लोगों को लेके हम एक अभियान चलाए। साथ में हमारे गुरुजी टिबु राम मांझी भी इसमें बहुत सहयोग किए थे। और इनका पहले उन उन टिबु राम मांझी ने बताया था कि इससे पहले मैं भी हमारा गांव में इस तरह का कार्यक्रम किए थे, लेकिन सक्सेसफुल नहीं हुआ। उस कार्यक्रम में हम लोग करीबन डेढ़ हज़ार महिला लेके पूरा गांव में हम लोग रेल, रैली करवाए थे और उसी हिसाब से दो चार महीना यहाँ दारू का कोई ये नहीं था, भट्टी नहीं था। और उस समय कुछ लोगों ने हम लोग का विरोध में भी लड़ा, तो हम लोग उस अभियान को लड़ते हुए बाद में करीबन यहाँ पे इस क्षेत्र में जो जंगल, बिहार जंगल के नज़दीक जिस तरह से पूरा यहाँ पे पहाड़ी लोग यहाँ पर आक्रमण भी किया था, सुनने में आ गया। उसी समय हम लोग प्रवेश जी भी थे, उनको भी बताया कि क्या करना पड़ेगा इस तरह से लोग, वो लोग नहीं तो फिर हम लोग उसी चपट में आ जाएंगे, लोगों का चपट में कि चलिए ये लोग भी एमसीसी का रूप में आ, कर रहे हैं, उनका इशारा में चल रहे हैं। वो लोग बहुत कुछ नारा भी किए थे। उस समय प्रवेश जी से हम लोग मुलाकात किए, बातचीत किए और उस समय से हम लोग वही आंदोलन को भी हम लोग छोड़ दिए। तो इनका कार्यक्रम बहुत सारा चीज़ में रहता है, जहाँ भी इनको बुलाया जाता है, फुटबॉल टूर्नामेंट हो, कहीं कुछ प्रोग्राम हो, वहीं पे जितना भी दूर रहे लेकिन साइकिल में वो जाके उस प्रोग्राम को अटेंड करते थे और अभी तक भी अटेंड करते रहे। और अभी जो जिस स्थिति में वो है, उस स्थिति में बहुत ही सारे जगह पे इनका मान सम्मान भी करते लोग आ रहे हैं। इस पंचायत के हर जगह में, जहाँ मेला भी हो, जहाँ फुटबॉल हो, जहाँ भी हो, तो ये, ये जब आमंत्रण मिलने के साथ साथ वहाँ उपस्थित रहते हैं और सारे बच्चे लोग भी इनको देख के बहुत ही अच्छा लगता है। और अभी तक इनका जो चीज़ है, जो अंदर का चीज़ हम लोग के ऊपर में, जो सारा दुनिया में इनका अच्छा चीज़ को देखने को मिल रहा है और ये देख के हम लोग को बहुत अच्छा लग रहा है। और कभी-कभी जब कुछ भी दिक्कत आ जाते हैं तो इनसे भी मिलते हैं, मिल के हम लोग चले जाते हैं, बहुत सारा अच्छा बात भी बोलते हैं और इनका इशारा से ही और इनका देन से ही हम लोग इतना तक बोल सकते हैं।
डॉक्टर मांझी सरल स्वभाव के व्यक्तित्व के मालिक हैं। पचासी वर्ष की अवस्था में भी आज भी किसी भी समस्या, किसी भी कुरीतियों के समाधान के लिए तुरंत उठ खड़े होते हैं। भरे पूरे परिवार, बेटा, बहू, बच्चे सबको देखते हुए, गांव के बच्चों को पढ़ाते हुए, सड़क, बिजली, पानी या समाज में फैल रही कुरीतियों के लिए, चाहे वह दारूबंदी की बात हो, चाहे लड़ाई झगड़े की, उसे निपटारा करने में कभी पीछे नहीं हटते। उनके व्यक्तित्व से गांव लुकई कनाली ही नहीं, पूरा झारखंड प्रेरणा लेता है।
माननीय टिबु राम मांझी को आज से 25 साल पहले से जान रहा हूँ। उस समय से वो टीचर थे। इस समय आज 25 साल पहले, आज जो आप लोग देख रहे हैं, आज से 25 साल पहले वैसा लुकई कनाली नहीं था। वो एक जंगल एरिया था, जहाँ ना था रास्ता, ना था बिजली, ना था स्कूल का उचित व्यवस्था। उस समय से उनको हम देख रहे हैं। यहाँ से आपका नारगा एन एच थर्टी थ्री जो है वो कम से कम चार किलोमीटर रास्ता होगा।
वो डेली सुबह उठ के उनका था साइकिल लेके अपना कुदाली और जो माटी ढोने वाला वो सारे सामान साइकिल में ले लेते थे। उसके बाद वो चले जाते थे यहाँ से तीन किलोमीटर रास्ता नरगा, चार किलोमीटर, और फिर वहाँ जितना भी गड्ढा उड्ढा है सब में थोड़ा थोड़ा मिट्टी भर के वो मिट्टी उधर से जा, इधर से जाते हैं, फिर उधर से भी आते हैं। दस बजे तक उनका यही था ड्यूटी। उसके बाद जाते थे स्कूल। फिर इसके साथ साथ समाज सेवा में लगे हुए थे। हम आते थे डेली सुबह, उनके साथ मेरा एक बार मुलाकात होता था। हम इधर घूमने जब आते थे उस समय सोचते थे क्या उनका हर दुख दर्द मेरे साथ वो शेयर करते थे। बोलते थे क्या करेंगे अभी, देखिए रास्ता नहीं है, यहाँ कुछ भी व्यवस्था नहीं है। तो हम लोग बोला कि देखिए आगे च, ऐसा चलते रहिए, आज नहीं तो कल उसका कुछ ना कुछ होगा ही उपाय। उसके बाद यहाँ उस समय उतना विकास भी नहीं था, शिक्षा का विकास भी नहीं था। आदमी लोग दारू उरू भी पीता था, दारू का ज़्यादा प्रचलन था। पहले झारखंड हम सोचते हैं शुक्लाड़ा पंचायत में पहला वही टिबुराम मांझी है जो दारू बंद किया अपने लुकुई कलानी में। लुकुई कनाली में उस समय दारू का प्रचलन बोला कि दारू लुकुई कनाली में बंद रहेगा, वो बंद भी किए थे। तो क्या करेंगे, समाज का व्यवस्था है, नहीं सुधार पाए। अभी अभी आदमी लोग सुधार धीरे धीरे अपने अपने सुधार में ला रहा है। उसके बाद उनका सपना रहा कि रास्ता बनेगा, रास्ता बन गया, धीरे धीरे विकास आया, रास्ता बन गया। फिर उनके मन में विचार आया कि यहाँ का रास्ता जो है हम लोग का लुकुई कनाली से लेके नारगा तक एक ठो नाला है, वो नाला का क्या करेंगे, नाला तो नहीं बन रहा है। वो सोचे कि नाला के लिए बांस का जुगाड़ किया, अपने मेहनत से अपने श्रम से आदमी लगा के बांस का पुलिया बना लिया। बांस का पुलिया में चलते रहा। फिर उसके बाद सारा नेता लोग का अपना अपना नज़र आया, पेपरबाजी हुआ, पेपर में पढ़ने लगा, सब उन लोग का नज़र में आया कि नहीं चलिए वहाँ भी कुछ उसका साधन करना होगा। उसके बाद पुल का सैंक्शन हुआ माननीय संसद जी के द्वारा, विद्युत वरण महतो के द्वारा, वो पुल भी बन गया, रास्ता पास हो गया, रास्ता भी बन गया। तो रास्ता तो बना, हम लोग का रास्ता जैसा का तैसा है, उस टाइप का रास्ता नहीं बनता है, जिसके लिए अभी भी रास्ता वैसा ही है। इसलिए हम देख रहे हैं टिबुराम मांझी जो है वो हमारे समाज के, हमारे शुक्लाड़ा पंचायत के लिए जो किए है, वैसा उनको दशरथ मांझी के नाम से अवार्ड भी मिल चुका है। दशरथ मांझी के नाम को अवार्ड मिल चुका है। हम तो चाहेंगे कि आगे चल के उनको माननीय राष्ट्रपति के द्वारा राष्ट्रपति पुरस्कार भी मिलना चाहिए। ऐसा अगर आदमी को राष्ट्रपति पुरस्कार नहीं मिलेगा तो देश कैसे बढ़ेगा, समाज कैसे बढ़ेगा, जागृति कैसे होगा। हम चाहेंगे कि इनको देख के आज के समाज में उनका जितना बच्चा है न्यूज़, अगर न्यूज़ पढ़ते हैं तो न्यूज़ में देखिए कि टिबु राम मांझी, जिनका हम लोग का गुरु टिबु राम मांझी है, जो हम लोग को शिक्षा दिया है, उनका अगर एक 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 बच्चा अगर ऐसा बन जाएगा तो हम सोचेंगे कि आज का झारखंड अलग हो जाएगा।
अपने गांव के सबसे सम्मानित बुजुर्ग होने के बाद भी सन 2013 से ही श्रमदान जैसे कार्यों में ये सबसे आगे रहते हैं। सफ़ेद लंबी दाढ़ी, सफ़ेद बुशर्ट, सफ़ेद गमछा और साइकिल इनकी पहचान है और प्यार से आसपास के ग्रामीण इन्हें मांझी बाबा कहकर बुलाते हैं।
किसी भी गांव के सर्वांगीण विकास में स्थानीय जनप्रतिनिधियों का योगदान महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि ये गांव की समस्याओं से भली-भांति अवगत होते हैं। शासकीय योजनाओं को धरातल पर पूर्ण करवाने में अगर इनका सहयोग रहता है तो उसे गांव में प्रत्येक ग्रामीणों का उन्हें सम्मान मिलता है। डॉक्टर मांझी के कामों में यहाँ के ग्रामीण जनप्रतिनिधि तालमेल बैठाकर गांव के विभिन्न योजनाओं को पूर्ण करवाने में सहयोग करते हैं, जिससे ग्रामीणों को इसका लाभ मिल सके।
दलदली पंचायत के अंतर्गत लुकुई कनाली के ग्राम के टिबु राम मांझी हमारे पंचायत में या पंचायत के बाहर में भी इन एनी टाइम सक्रिय में रहते हैं और बहुत ही सेवा का कार्य करते हैं। रोड हो, जल जंगल ज़मीन बचाने का भी विचार विमर्श भी हम लोगों को भी बहुत अच्छा अच्छा विचार देते हैं। हर जगह हम लोगों का कहीं भी प्रोग्राम होता है तो हर जगह योगदान देते हैं और अच्छा विचार देते हैं सभी को, स्टूडेंट को भी और सभी को अच्छा विचार से आप काम करते हैं।
शिक्षा हमें व्यक्तिगत और सामाजिक उद्धार के लिए मदद करती है। शिक्षा द्वारा हमें नैतिक मूल्य, समाज सेवा की भावना, सामाजिक न्याय और समरसता के महत्व को समझने में मदद मिलती है। शिक्षित लोग समाज की समस्याओं के समाधान में योगदान करके सामाजिक बदलाव को प्रोत्साहित करते हैं और समाज में एक नया विचार लाते हैं। यही कारण है कि डॉक्टर मांझी सामाजिक कार्य के लिए लोगों को प्रेरित करते रहते हैं।
मतलब चाचा तो पहले टीचर थे, उसके बाद जब रिटायर करके आए तो उन्होंने अपना श्रमदान करके ये नर, नरगा आने जाने का ये रोड ये बहुत ख़राब था, तो ये अपना मतलब पेंशन, उसका पेंशन रुपया से वो पूरा रोड का काम कराते थे। और ये बहुत ही मतलब क्या बोले, हाँ, ये बहुत ही अपना योगदान दिए हैं। और ये जो पुलिया बना ना तो ये इन्हीं के then है।
हमने जब पंचायत समिति सदस्य थे उससे पहले से भी इस रास्ता को हम लोग देखे क्या था, और हमारे गुरुजी शिक्षक टिबु राम मुर्मू जी उस रास्ता को देखते हुए जब टीचर से अपना काम पूरा करके समाज के साथ और इसके साथ साथ रोड में हमेशा वो बनाते रहते थे और साथ में हम लोग हमसे भेंट करते थे और बोलते थे हमेशा कि आप लोग जनप्रतिनिधि रहते हुए इस रास्ता को आप लोग नहीं ध्यान देते हैं। तो सर से हम यही हम बोले, सर जी हम लोग को मौका दीजिए, ज़रूर इसका काम होगा। और इस रोड को रामचंद्र सहित विधायक थे, उस विधायक को और अभी वर्तमान में जो सांसद था विद्युत महतो, उनको भी हम लोग रिक्वेस्ट किए और इन काम को, इनका रिक्वेस्ट से हम लोग काम को पास हुआ और इनका बहुत योगदान रहा। और हमेशा हमको बोलते थे कि आप स्कूल इस क्षेत्रों के, हमारे इस गांव के, इस अगल बगल गांव के कस्तूरबा विद्यालय में आप दाखिला करवाइए। हम लोग प्रयास किया और कस्तूरबा विद्यालय में इस गांव के हमारे जिस माता पिता नहीं है उस बच्ची को हम लोग पहुंचाएं। इसके साथ साथ हमारे इस इस गांव को, इस दलदली पंचायत को बेको पंचायत से जोड़ने के लिए पुल नहीं था, बीच में इन्हीं का योगदान रहा। उस पुल में, उस नाला में लकड़ी का पुल बनाया और सरकार ने इसको देखा और इस देख कर इस पुल को स्वीकृति मिला।
डॉक्टर टिबु राम मांझी को लोग झारखंड का दशरथ मांझी भी कहकर पुकारते हैं। जिस तरह ये गांव की सुविधा के लिए सड़क के सुधार में हमेशा श्रमदान करते हुए देखे जाते हैं, उनकी इस जीवटता के कारण इनकी तुलना दशरथ मांझी से की जाती है। जैसा कि हम जानते हैं कि दशरथ मांझी एक बेहद पिछड़े इलाके से आते थे और आदिवासी जाति के थे। शुरुआती जीवन में उन्हें अपना छोटे से छोटा हक मांगने के लिए संघर्ष करना पड़ा। वह जिस गांव में रहते थे, वहां से पास के कस्बे में जाने के लिए एक पूरा पहाड़ पार करना होता था, जिस कारण इसे पार करते हुए उनकी पत्नी का पैर फिसलने से देहांत हो गया। तब से एक छेनी और हथौड़ी लेकर उस पहाड़ को काटकर सड़क निर्माण दशरथ मांझी ने किया।
और जो मेरा ये टिबुराम मांझी, ये मेरा बड़े पिताजी हैं। पिताजी लोग तीन भाई थे, इससे बड़ा भी मेरा पिताजी है, मझला पिताजी है और मेरा पिताजी छोटा है सबसे। तो ये शिक्षक थे पूर्व, अभी रिटायर कर चुके हैं। और अभी हम लोग के घर का जो मेरा बड़े पिताजी का एक भाई है, एक बेटा है, तीन बेटी थे दीदी लोग। और मेरा भैया का भी दो बेटा है जो घर परिवार में भी है, साथ साथ है एक ही साथ। और जो मेरा टिबु राम मांझी पिताजी वो गांव का जो शादी घर भी होता है वो सब में सम्मिलित होते हैं। जो जितना काम काज होता है वो सब में भी समय देता है। और जो उसका बचा हुआ समय में अभी खेती बाड़ी के समय में भी खेती बाड़ी में अच्छा से काम कर लेते हैं। अभी भी जो जवान के टाइम जैसा काम करता था, कोदाल सब लेके अभी भी खेती बाड़ी में बहुत अच्छा काम करते हैं। और उसके बाद जो हम लोग गांव में जो फुटबॉल मैदान भी नहीं था, तब भी फुटबॉल मैदान बनाया है। उसी के साथ हम लोग मिलजुल के जंगल में काट करके फुटबॉल मैदान बनाए हैं और उसी से लड़का लोग फुटबॉल भी प्रैक्टिस करते हैं।
डॉक्टर मांझी ने लोकई कनाली के ग्रामीण बच्चों के लिए मैदान का निर्माण करवाया ताकि बच्चे खेल सकें। आज पढ़ाई के साथ साथ खेल की प्रतिभा को बढ़ाने में सरकार भी प्रयासरत है। इस बात को डॉक्टर मांझी समझते हैं कि बच्चों के लिए खेलना कितना महत्व रखता है। खेल हमारे शारीरिक व्यायाम और मानसिक विकास के लिए सबसे आसान और सरल तरीका है। नियमित रूप से खेलने से हमें कई बीमारियों से छुटकारा मिलता है। हमारे शरीर में होने वाले फायदों के बारे में बच्चों को अवगत कराना प्राचीन खेलों की अपेक्षा आज के दौर में खेलों का स्कोप बहुत ज्यादा है। अब बच्चे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलने जा सकते हैं और जीतने वाले खिलाड़ी को सम्मान, सुविधा और नौकरी भी दी जाती है और इससे बच्चों का सर्वांगीण विकास भी होता है। डॉक्टर मांझी के प्रयास से गांव के बच्चों को खेलने के लिए मैदान भी उपलब्ध हुआ है।
जिसके बारे में बोल रहा है, मेरा ससुर अपना घर का है और दो मेरा बेटा है और मेरा हस्बैंड अकेले है। और मेरा ससुर घर में बहुत परिवार प्यार से रखते हैं और क्या बोलें, बच्चा भी अभी पढ़ाई किए हैं, वही खर्चा दे करके। हम ही लोग तो मेरा हस्बैंड तो उतना कमाते नहीं है, फिर मेरा ससुर ही पढ़ाए हैं, अभी दोनों थोड़ा बड़ा हो गया है। और क्या बोले, हम बोलते हैं कि इतना उम्र में मत कीजिए सड़क या कि थक जाएगा, नहीं बोल रहे हम ही लोग घर का समाज सेवा करते हैं तो कर रहेंगे। बोलता है कि आप लोग बाद में भी समाज सेवा करिए सबका। और बच्चों को भी जितना जब रिटायर हो गया है उसी बाद में जितना बच्चा है गांव का सभी को शिक्षा देते हैं। जितना टाइम कभी कभी मिलता है उसी समय भी पढ़ाते हैं बच्चों को।
बॉया जोबेयाकान मेना बोना हडी परव रे। ᱡᱚᱵᱮᱭᱟᱠᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱨᱮ। ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱵᱟᱝᱟᱛᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱩᱞᱩᱠ ᱵᱟᱝᱟᱛᱮ ᱦᱤᱥᱟᱹ ᱦᱤᱥᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱱᱟᱪᱟᱨ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮ। ᱦᱤᱥᱟᱹ ᱦᱤᱥᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱱᱟᱪᱟᱨ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮ। ᱟᱹᱫᱤᱢᱤ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱤ ᱫᱮ ᱫᱤᱞᱟ ᱢᱚᱱ ᱡᱩᱢᱤᱫᱚᱜᱼᱟ। ᱟᱹᱫᱤᱢᱤ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱤ ᱫᱮ ᱫᱤᱞᱟ ᱢᱚᱱ ᱡᱩᱢᱤᱫᱚᱜᱼᱟ। ᱱᱤᱫᱟᱹᱱᱟᱠᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱫᱮᱵᱚᱱ ᱚᱣᱟᱨᱟ। ᱱᱤᱫᱟᱹᱱᱟᱠᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱫᱮᱵᱚᱱ ᱡᱮᱨᱮᱫ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ।
आज भी दूर दराज और सुदूर इलाके हैं जहाँ पर हम लोग हम लोग का राज्य, हम लोग का देश इसलिए आगे नहीं बढ़ पा रहा है क्योंकि दूर दराज के इलाकों में बच्चे, बच्चों की शिक्षा अच्छे तरीके से नहीं हो पाती है, दूर दराज तक पहुंचना मुश्किल हो पाता है हो, होता है और उसके कारण वहाँ के, वहाँ की जनता जो है मुख्य धारा से दूर रहती है। तो तो जैसे टिबु राम मांझी जी जो पूरे समाज के लिए एक प्रकाश स्तंभ की तरह है, बच्चों को बच्चों को शिक्षित करने के लिए पिछले लगभग 50-60 सालों से सर काम कर रहे हैं बच्चों की शिक्षा के लिए सुदूर गाँवों में। और जब सेवानिवृत्त होकर के आए तो उन्होंने देखा कि बच्चों को बच्चों को स्कूल जाने में, पढ़ाई लिखाई में दिक्कत हो रही है, तो उन्होंने अपने स्तर पर जो बच्चों को पढ़ाने का जो प्रक्रिया शुरू किया। आज भी रो, रोज़ाना सुबह बच्चों को, जो गांव के छोटे बच्चे हैं उनके पास आ जाते हैं और बच्चे बच्चों को पढ़ाते हैं। बच्चों बच्चों को पढ़ा करके ही गांव को आगे बढ़ाया जा सकता है। और जो गांव की जो बुनियादी समस्या समस्या है सड़कों की, तो सड़कों को भी ठीक करने के लिए जिस तरीके से मांझी दादा ने काम किया है वो हम सभी के लिए प्रेरणा प्रेरणा का स्रोत है। अगर इसी इसी तरीके से माझी दादा हर गांव में, हर इलाके में हो तो हम लोगों का प्रदेश बहुत ही आगे आ जाएगा। माझी दादा एक ऐसी ऐसी मिसाल हैं कि हर चीज़ के लिए हमें गवर्नमेंट का, सरकार के का आसरा देखना, हाँ, और देखने से विकास हम लोग के गाँवों का उतने जल्दी नहीं हो पाएगा। लेकिन हम हम लोग अपने स्तर पर जो कुछ कर सकते हैं उसकी भी, उसका भी योगदान देते रहें और एक समय सबकी सरकार की, जनप्रतिनिधियों की नज़र पड़ेगी और हमारे इलाके में कि विकास की गति तेज़ हो जाएगी। तो इसका एक जीता जाग, जागता मिसाल है माझी दादा। इनके कार्यों को नमन और हम सभी लोग मिलकर के इन कार्यों को आगे ले जाएंगे।
डॉक्टर मांझी एक शिक्षक होने के कर्तव्य को अच्छी तरह से जानते हैं। शिक्षक नौकरी में हो या सेवानिवृत्त हो चुका हो, उसका कर्तव्य लोगों में शिक्षा का प्रसार करना होता है। गांव के छोटे छोटे बच्चों को समय निकालकर शिक्षित करना ही डॉक्टर मांझी की नियति बन चुकी है। आज भी गांव के बच्चों को कुसुम पेड़ के नीचे वे पढ़ाते हुए मिल जाते हैं। इनके प्रयास से लुकई कनाली गांव में स्कूल का निर्माण किया गया है, जिससे बच्चे शिक्षा प्राप्त कर सकें और जीवन में एक सही दिशा की तरफ बढ़ें, उन्हें रोजगार प्राप्त हो और गांव का विकास हो। डॉक्टर मांझी का मानना है कि जिस काम को हमारे प्रयास से लोगों की पहल से किया जा सकता है, उस काम के लिए सरकार पर निर्भर रहना ठीक नहीं। इन्हें गांव के विकास के लिए, चाहे वह शिक्षा को लेकर हो, चाहे वह सड़क निर्माण हो, पुल निर्माण हो, पेयजल की समस्या का निवारण हो, विभिन्न सामाजिक कार्यों के लिए इन्हें विभिन्न सम्मानों से संस्था, सरकार, कंपनी आदि से सम्मानित किया जाता रहा है।
इस उम्र में अमूमन लोग रिटायरमेंट के बाद एक आराम की ज़िंदगी जीते हैं। उस दौर में इन्होंने समाज को सुधारने के लिए और कुछ करने के लिए अपना जो समय दिया, इस उम्र के इस पड़ाव में वो काफ़ी बेहतरीन था। जब मैंने देखा, इसको जाना, ग्रामीणों से सूचना मिली तो मैं इस गांव में आया। जब मैं पहली बार आया, काफ़ी बरसात हो रही थी, सड़क दलदल था। इनको देखा कुदाल लेकर सड़क का पानी बहा रहे हैं। मैंने कैमरे में इसकी तस्वीर कैद की। इसके बाद इनसे बैठ के पूरी कहानी इनकी सुनी और मैंने फर्स्ट रिपोर्ट इसका कई साल पहले, आज से करीब रिटायरमेंट के पाँच छः साल बाद इनका ही रिपोर्ट किया था। उसके बाद ये लगातार लगे रहे। अपने पेंशन की राशि, हर माह जो पेंशन आती थी उससे कुछ राशि ये मजदूर में खर्च करते थे और खुद साथ में खड़ा होकर काम करते थे। सड़कों को दुरुस्त करने का इनने बीड़ा उठाया। जब इनका काम को देखा, अखबारों में खबरें आई तो सरकार को भी शर्म आई और यहाँ के जो स्थानीय जनप्रतिनिधि है, उन्होंने कुछ साल पहले ही नारगा से लेकर बंगाल सीमा तक सड़क की स्वीकृति दी। सड़क बनी तो सही, मगर उसका आधा राशि ठेकेदारों ने गटक लिया। आज भी सड़क जो कल जिस परिस्थिति से आज उसी परिस्थिति में लौट रही है। आज भी इनको पीड़ा होता है टीबू बाबू को, और वो हमसे बराबर मिलते हैं, अपना दर्द बांटते हैं। लोग अगर इन, इनका साथ दे, इस उम्र के इस पड़ाव में अगर इनकी धैर्य और जीवटता को देखे आज के युवा, तो उनसे सीख मिलेगी। आज के अधिकांश गाँव में मैं जाता हूँ, देखता हूँ कि लोग हर काम का जिम्मा ठीकरा सरकार और उनके प्रतिनिधियों पर फोड़ते हैं, मगर अपने से कुछ नहीं करते। अगर समाज जाग जाए, इस तरह टिबु राम मांझी एक मिसाल है, अगर इस तरह जागे तो हर गांव तरक्की करेगा, हर गांव खुशहाल होगा, हर बच्चे के चेहरे में मुस्कान आएगी।
आज प्रत्येक गांव में, जिलों में, शहरों में ऐसा व्यक्तित्व हो तो समाज में बदलाव बहुत तेजी से किया जा सकता है। हमें भारत का एक अच्छा नागरिक बनने की ओर प्रेरित करता है। डॉक्टर मांझी ने लोगों को, युवाओं को, महिलाओं को यह प्रेरणा दी है कि समाज में बदलाव लाने के लिए एक प्रयास ही काफी है। संघर्ष से कुछ भी बदला जा सकता है। समाज में इस तरह की भावना हम सभी को प्रेरणा देती है।
किनी ताहने बुरुगे जियड़ झरना दा दोली जीना। आयो बाबा किनी ताहने बुरुगे ओ जियड़ झरना दा दोली जीना। आयो बाबा की दाना गली ने खाना दा दो आजे दो। आयो बाबा की दाना लेने खाना दा दो आजे दो। होड़ा कथा ते चलावा लेने खान होड़ा कथा मा आजो मोली खान। होड़ा कथा ते चलावा लेने खान होड़ा कथा मा जो मोली खान। होया माया खन में छुड़र रे खाना लुआर पुदुआ। बोहड़ा कथा ते में चला लेने खाना ओड़ा ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜᱼᱟ।
अपनी पेंशन राशि का दान, सतासी वर्ष की उम्र में भी श्रमदान, सब घरा पुल निर्माण में श्रमदान, पोटोहो खेल मैदान में अपना योगदान और नेतृत्व, हर वर्ष एक हज़ार से ज़्यादा पौधा लगाने में सबसे आगे रहने वाले डॉक्टर टिबु राम मांझी को वेल्डन इंडिया की टीम सलाम करती है। मिलते हैं अगले अंक में एक और ऐसे ही प्रेरणादायक शख्स के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।